Hello friends, welcome back. So इस वीडियो में हम लोग हार्डनेस चेक करना सीखने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग सॉफ्ट वाटर की हार्डनेस चेक करेंगे, then फिर रॉ वाटर की हार्डनेस चेक करेंगे। सो हम लोग यूज कर रहे हैं एक्वासोल कंपनी की Hardness testing kit. मैं आपको बता दूं कि ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, बट हाँ ये यूजर फ्रेंडली है, आसान है यूज़ करना, इसलिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। सो हम लोग 25 ml sample लेंगे सैम्पल टेस्टिंग ट्यूब में। Then हमारे पास कुछ रिएजेंट्स हैं Hardness testing kit के। सबसे पहले हम यूरिक्रोम ब्लैक टी, जो कि TH1 के नाम से आ रहा है इस टेस्टिंग किट में, उसका 1 स्पून डालेंगे। एक प्लास्टिक स्पून है छोटा सा जो कि टेस्टिंग किट के साथ ही आता है। सो एक चम्मच TH1 डालने के बाद हम लोग इसे शेक कर लेंगे, अच्छे से हिला लेंगे, because उसके यूरिक्रोम ब्लैक टी के क्रिस्टल नीचे बैठ जाते हैं और वो डिजोल्व नहीं होते ईजिली। इसके बाद सेकेंड हम लोग TH2 डालेंगे, जो कि एक अमोनियम बफर का सोल्यूशन रहता है बेसिकली। तो उससे कलर अपीयरेंस आता है। जैसे अभी यूरिक्रोम ब्लैक टी प्रॉपर मिला नहीं है, डिजोल्व नहीं हुआ है, तो ये बफर सॉल्यूशन डालने के बाद वो प्रॉपर डिजोल्व हो जाता है। जैसा अभी ये स्लाइटली ब्लू ही दिखाई दे रहा है आपको, पिंक नहीं है, बट ये जैसे अमोनियम बफर डालेंगे तो फिर ये अगर हार्डनेस रहेगी तो पिंक कलर आएगा। सो ये TH2 डालने के बाद फिर से इसे एक बार शेक कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जैसा कि अपन लोग देख पा रहे हैं कि उसमें पिंक कलर है, तो इसमें हार्डनेस अवेलेबल है अभी। एक्चुअली अभी सॉफ्टनर को रिजनरेट करने के बाद, फास्ट रिंस के बाद हमने ये सैंपल कलेक्ट किया है। सो इसमें हार्डनेस ज़्यादा नहीं रहनी चाहिए, I think so 2 to 5 ppm कुछ रहेगा इसमें, तो अभी देख लेते हैं अपन लोग। सो थर्ड रिएजेंट जो अपने डालेंगे TH3 है। बेसिकली ये EDTA का सॉल्यूशन रहता है। सो TH3 की एक ड्रॉप का मतलब है 2 ppm hardness. सो अभी 1 ड्रॉप इसमें डाला है और इसको चेक कर रहे हैं, एंड ये आप देख सकते हो कि ब्लू हो गया है, ये पिंक कलर नहीं है अभी, ये ब्लू हो गया। तो वो 1 ड्रॉप से अगर पिंक से ब्लू हो गया है, इसका मतलब उसमें 2 ppm hardness है सिर्फ। सो अगर सॉफ्टनर के रिजनरेशन के बाद उसमें अभी 5 मिनट फ्लश करने के बाद 2 ppm आ रहा है, तो उसको अगर और 5 मिनट करेंगे तो वो नीला आ जाएगा, और एनीवे वो लेस देन 5 ppm रहता है तो एक्सेप्टेबल है। तो चलिए अब एक रॉ वाटर सैंपल की हार्डनेस चेक कर लेते हैं, अब because इसमें हार्डनेस ज़्यादा रहने वाली है और इसमें एक रिएजेंट भी चेंज होने वाला है टेस्टिंग के दौरान। सो प्रोसीजर ऑलमोस्ट सेम रहेगा। सबसे पहले 25 ml raw water sample लेंगे, then 1 spoon TH1 इसमें डालेंगे, जो कि यूरिक्रोम ब्लैक टी है, जैसा मैंने पहले बताया।
एंड then इसे हिला करके मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद TH2 डालेंगे। इसके 10 to 15 drop डालने हैं। 10 ड्रॉप भी काफ़ी रहते हैं। जैसे इसको ईरोक्रोम ब्लैक टी को ये अच्छे से मिक्स कर देगा वाटर में, ताकि कलर क्लियरली दिखाई दे। 10 ड्रॉप डालने के बाद उसे फिर से मिक्स कर लेंगे और जैसा कि अपन लोग देख पा रहे हैं इसमें पिंक कलर क्लियरली दिखाई दे रहा है। सो अब because ये रॉ वाटर है तो इसमें हार्डनेस ज़्यादा रहने वाली है। एंड TH3 के एक ड्रॉप का मतलब है 2 ppm। तो अगर TH3 से रॉ वाटर की हार्डनेस चेक करने लगेंगे तो उसके काफ़ी सारे ड्रॉप्स कंज्यूम होंगे, काफ़ी केमिकल यूज करना पड़ेगा। इसलिए TH4 नाम से भी एक केमिकल है इसमें। सो इसकी एक बूंद का मतलब है 5 ppm। सो जब भी कभी रॉ वाटर की हार्डनेस चेक करनी होगी तो TH4 use करेंगे हम लोग। सो इसमें केमिकल थोड़ा ज़्यादा लगने वाला है because hardness normally 70-80 से अबव ही रहती है, तो दो दो ड्रॉप एक साथ भी डाल सकते हैं। एंड अभी हम देख सकते हैं कि इसमें ब्लू कलर आ गया है और पिंक कलर चला गया है। सो टोटल ड्रॉप जो हमने अभी काउंट किया है वो 16 ड्रॉप हमने डाला है इसमें। सो 16 ड्रॉप में हमारा कलर आ गया है ब्लू कलर और पिंक चला गया है। सो इसका मतलब क्या हुआ कि जो 16 ड्रॉप्स हमने डाले हैं इसको मल्टीप्लाई करेंगे 5 से, because 1 drop is equal to 5 ppm। So ये 80 ppm hardness है इस वाटर में। सो that's all friends, मैं उम्मीद करता हूँ आपको यह Hardness testing procedure समझ आ गया होगा। So please subscribe this channel. And अगर आपको ये Hardness testing kit खरीदनी है या लेबोरेटरी से रिलेटेड या वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से रिलेटेड कुछ भी स्पेयर खरीदना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके खरीद सकते हैं। सो इस वीडियो में इतना ही। सेफ रहिए, सीखते रहिए and thank you very much for watching this video.